साथियों, एग्जाम एनालिसिस से हमारी तैयारी को और मजबूत बनाते हैं, हमको एक नई दिशा दिखाते हैं। हमारी तैयारी कैसी चल रही है, अब तक हमने क्या तैयार किया है, हमें किस तरफ आगे बढ़ना है, ठीक है, इस चीज़ के बारे में हमें एनालिसिस से स्पष्ट होता है। इसलिए एग्जाम एनालिसिस से ज़रूर देखना चाहिए और आए हुए प्रश्नों के आधार पर आगे की हमें तैयारी सुनिश्चित करनी चाहिए। साथियों, आज की इस वीडियो में हम 20 नवंबर फर्स्ट शिफ्ट के 100% रियल क्वेश्चन का एनालिसिस करने वाले हैं। जीके जीएस सेक्शन से देखेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन से पूछे गए। पहले क्वेश्चन की अगर बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं अनुच्छेद की कि 20 नवंबर फर्स्ट शिफ्ट में अनुच्छेद कितने पूछे गए, कौन-कौन से अनुच्छेद पूछे गए, संविधान से कौन से प्रश्न आए। आइए पहले इस प्रकार के प्रश्नों को हम लोग देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद से संबंधित है। ग्राम पंचायत का गठन, तो इसका जो राइट आंसर है वो है अनुच्छेद 40। ठीक है, आर्टिकल 40 पे आपको टिक करना था, ग्राम पंचायत का गठन जो है अनुच्छेद 40 से संबंधित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि संविधान का अनुच्छेद 148 किससे संबंधित है। 148, आर्टिकल 148 किससे संबंधित है? तो आर्टिकल 148 नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित है। ठीक है, कैग, हम्म, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। क्वेश्चन नंबर थ्री की अगर बात करें तो संविधान से संबंधित क्वेश्चन है कि मूल अधिकारों का हनन, मूल अधिकारों के हनन का संबंध किस अनुच्छेद से है। ठीक है, मूल अधिकारों के हनन का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो अनुच्छेद तेरह, थर्टीन। ठीक है, मूल अधिकारों के हनन का संबंध अनुच्छेद तेरह से है। देखिए, मौलिक अधिकार भारत के संविधान के भाग तीन मतलब अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक वर्णित हैं। ठीक है, फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक वर्णित, वर्णित हैं। ठीक है, भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए अधिकार हैं जो सामान्य स्थिति में सरकार द्वारा सीमित नहीं किए जा सकते हैं, जिनकी सुरक्षा का प्रहरी सर्वोच्च न्यायालय है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संविधान का भाग दो किससे संबंधित है? तो संविधान का भाग दो नागरिकता से संबंधित है, सिटीजनशिप से संबंधित है। ठीक है, इन्हीं सिद्धांतों के आधार पर, मतलब संविधान के भाग दो में जो सिद्धांत दिए गए उन्हीं सिद्धांतों के आधार पर ही संसद ने भारतीय नागरिक अधिनियम 1955 पारित किया है। ठीक है, यही अधिनियम भारतीय नागरिकों की स्थिति को निर्धारित करता है। इसमें 1986 में संशोधन किया गया था। इस संस-, इस संशोधन के आधार पर दोहरी नागरिकता का प्रावधान किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि महाधिवक्ता की नियुक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो महाधिवक्ता की उल्ल-, उन नियुक्ति का उल्लेख जो है अनुच्छेद 165 आर्टिकल 165 में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी अनुच्छेद से है कि अनुच्छेद सैंतीस का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद सैंतीस से यह परिभाषित करता है कि राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं, राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व संबंधी जो प्रावधान है वो किसी भी न्यायालय द्वारा प्रवर्तित नहीं किया जा सकता। ठीक है, लेकिन इसमें निहित सिद्धांत शासन व्यवस्था में मौलिक प्रकृति के होंगे, मौलिक अधिकार न्यायालय के प्रवर्तन के योग्य हैं। ठीक है, तो मेन जो बात है कि नीति राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं, नीति निर्देशक तत्व संबंधी जो प्रावधान है वो कोई भी न्यायालय उसको चेंज नहीं कर सकता, ये अनुच्छेद थर्टी सेवन कहता है। ठीक है, आइए यहाँ से अब हम जो है खेलों से क्वेश्चन देख लेते हैं। अनुच्छेद से जितने क्वेश्चन मिले थे वो मैंने आपको करा दिया है। एक्चुअली अगर देखा जाए तो अनुच्छेद पे आधारित प्रश्न हर शिफ्ट में ज़्यादा आ रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न खेल से संबंधित है कि सूर्य कुमार यादव का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से संबंधित है ये। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया कि टेनिस कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? तो टेनिस कोर्ट की लंबाई होती है अठहत्तर फीट, मतलब 23.77 मीटर। वहीं चौड़ाई की अगर बात करें तो चौड़ाई जो है 27 फीट होती है, 8.23 मीटर। ठीक है, चौड़ाई जो है अलग अलग सबकी होती है, सिंगल्स की डबल्स की, लेकिन कॉमन अगर देखा जाए 27 फीट होती है। ठीक है, रैकेट की अगर बात करूं, टेनिस रैकेट की अगर बात की जाए तो 73.7 सेंटीमीटर इसकी लंबाई होती है और 31.7 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होती है। ठीक है, अगला प्रश्न शतरंज से पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है, अभी पूछा गया था ये क्वेश्चन जो है, शतरंज के खेल में कितने हाथी होते हैं? शतरंज के खेल में दो हाथी होते हैं। देखिए, शतरंज के खेल में छह प्रकार की मोहरें होती हैं। प्रत्येक खेल सोलह मोहरों से शुरू होता है, जिसमें कि आठ प्यादे, दो बिशप, दो नाइट, दो हाथी, एक रानी और एक राजा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है तो हो सकता है इसके आधार पर क्वेश्चन और बन जाए। कला मंडलम कल्याणी अम्मा का संबंध किस नृत्य से है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, मोहिनी अट्टम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि राजा रेड्डी और राधा रेड्डी का संबंध किस नृत्य से है? तो कुचिपुड़ी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि वांगला महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है मेघालय। ठीक है, वंगाला भारत के पूर्वोत्तर में स्थित मेघालय राज्य और उत्तरी बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में बसने वाले गारो समुदाय द्वारा, ध्यान रखिए गारो समुदाय के द्वारा नवंबर के महीने में, नवंबर का महीना चल रहा है, एग्जाम आपका नवंबर के महीने में हो रहा है, ध्यान दीजिए थोड़ा सा कैसे कोरिलेट कर रहा है।
एग्जामिनेशन बॉडी आपकी जो है, जो लोग एग्जाम ले रहे हैं, कैसे वो क्वेश्चन को कोरिलेट कर रहे हैं, तैयारी हमें कैसे करनी है, इस बात से आप समझ सकते हैं कि नवंबर के महीने में फसल कटाई से संबंधित एक उत्सव है वंगाला। ठीक है, हम्म, नवंबर में आपका एग्जाम चल रहा है और नवंबर से संबंधित ये त्यौहार है। ठीक है, ध्यान दे रहे हैं मेरी बात को, समझ रहे हैं? हम्म, आइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लावणी नृत्य का संबंध है किस राज्य से है? तो इसका संबंध है महाराष्ट्र से। साथियों, ऐसे क्वेश्चन जो आपको लगते हो कि फेक हैं, गलत हैं, नहीं आए थे, तो कमेंट करके प्लीज़ ये जरूर बताइएगा। और कुछ क्वेश्चन और आपको जो इस वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूड ना हो पाए हों, ऐसे क्वेश्चन अगर आपको याद हों तो प्लीज़ कमेंट करके उसको ज़रूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं, क्वेश्चन आप वहां पे दे सकते हैं। ठीक है, और जिन भाइयों का एग्जाम आगे वाले शिफ्टों में लगा हुआ है उनसे मेरा करबद्ध निवेदन है कि प्लीज़ ये क्वेश्चंस को टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर से सेंड करिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन पखावज वाद्य यंत्र से संबंधित है? ठीक है, तो ऑप्शन नहीं मिला है इसका। पखावज वाद्य यंत्र से संबंधित जो प्रमुख कलाकार हैं वो है गोपाल दास, ठाकुर लक्ष्मण सिंह, छत्रपति सिंह, रहमान खान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये भी क्वेश्चन अभी पिछले दिनों पूछा गया था, रिपीट हो गया है ये क्वेश्चन। ठीक है, हिंदू कैलेंडर के अनुसार रामनवमी का त्यौहार किस महीने मनाया जाता है? तो चैत्र शुक्ल नवमी, मतलब चैत्र मास में रामनवमी का त्यौहार मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इनमें से कौन मौलिक कर्तव्य नहीं है? ठीक है, ये क्वेश्चन भी, भी पिछले शिफ्ट में आया था, दोबारा रिपीट हुआ है। ऑप्शन के ऊपर इसका आंसर डिपेंड करता है। पूरा पूरा डिटेल मैंने यहाँ पे दे दिया है। पिछले शिफ्ट का जब मैंने एनालिसिस कराया था तो उसमें भी पूरा डिटेल मैंने दिया था, आज पूरा डिटेल फिर दे दे रहा हूँ। देखिए, मौलिक कर्तव्यों का विचार रूस के संविधान से प्रेरित है। बयालीसवां संविधान संशोधन, मतलब जो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर भाग चार में इसको शामिल किया गया था। ठीक है, मूल रूप से मौलिक कर्तव्य पहले दस थे, छियासीवें संविधान संशोधन के बाद जो है मौलिक कर्तव्य कितने हो गए? ग्यारह हो गए, जो कि दो हज़ार दो में हुआ था। ठीक है, सभी ग्यारह कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए भाग चार ए में सूचीबद्ध है। ठीक है, एक चीज महत्वपूर्ण क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की तरह मौलिक कर्तव्य भी प्रकृति में क्या है? गैर न्यायिक हैं। ठीक है, अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मौलिक कर्तव्य की प्रकृति क्या है या राज्य के निर्देशक सिद्धांतों की प्रकृति क्या है, कैसे हैं? गैर न्यायिक हैं। ठीक है, यहाँ पे टोटल मैंने मौलिक कर्तव्य ग्यारह हूँ, मौलिक कर्तव्य की सूची यहाँ पे दे दी है। ठीक है, इसको आप अच्छे से ध्यान दीजिए, रट डालिए, तैयार कर डालिए। ठीक है, चलिए पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, किसी प्रकार कोई शुल्क नहीं देना है, फ्री ऑफ शुल्क कॉस्ट है। ठीक है, और उसके अलावा जो भी प्रैक्टिस वीडियो मैंने इसके पहले अपलोड किया था उस सब का भी पूरा लिंक वहाँ दिया हुआ है, जाकर वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं अपनी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? ठीक है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था कृषि उत्पादन में, कृषि उत्पादन और रक्षा में आत्मनिर्भरता पर ध्यान केंद्रित करना। ठीक है, कृषि उत्पादन और रक्षा, ये मेन इसका जो है मोटो था पांचवी पंचवर्षीय योजना का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18, आइए यहाँ से हम पुस्तकों के बारे में देख लेते हैं कौन कौन सी पुस्तकें पूछी गई। तो कादम्बरी के बारे में पूछा गया है, कादम्बरी किसकी रचना है? तो ये बाणभट्ट की रचना है। अगला पूछा गया है कि इंडिया विंस फ्रीडम किसकी रचना है? तो मौलाना अबुल कलाम आजाद की रचना है ये। ठीक है, ये आदमी की आत्मकथा है। ठीक है, अब आइए यहाँ से हम हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी जो भी क्वेश्चन पूछे गए उन प्रश्नों को देख लेते हैं। अजंता एलोरा की गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो बाघोरा नदी, ठीक है, औरंगाबाद महाराष्ट्र। ठीक है, बाघोरा नदी के पास सह्याद्री पर्वतमाला के पश्चिमी घाट में स्थित हैं ये गुफाएं। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि जूनागढ़ अभिलेख में किस राजा का जिक्र मिलता है? तो रुद्रदमन, राजा रुद्रदमन का अभिलेख मिलता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जूनागढ़ अभिलेख कहाँ पर है। ठीक है, तो रुद्रदमन का गिरनार शिलालेख है, पश्चिमी क्षत्रप नरेश रुद्रदमन द्वारा लिखवाया गया शिलालेख है। यह शिलालेख गिरनार पर्वतों पर है जो कि जूनागढ़ के निकट स्थित है। पूछा जाता है कि आ, जूनागढ़ अभिलेख किस पर्वत पर स्थित है? तो गिरनार पर्वत पर स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि इन, इनमें से कौन सी गुफा बौद्ध धर्म से संबंधित है? अभी इसका आंसर ऑप्शन पर डिपेंड करता है, ऑप्शन नहीं मिला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सा कर मुगल काल में लगता था? तो जजिया कर, जजिया कर जो है ये ऑप्शन में था, तो इसको आपको टिक करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस शासक ने चांदी की मुद्रा चलाई थी? ठीक है, तो शेरशाह सूरी, ये क्वेश्चन भी पिछले शिफ्ट में आया था अभी। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है खेड़ा आंदोलन कब हुआ था? 1918 में। ठीक है, चंपारण सत्याग्रह के बाद ये दूसरा आंदोलन था महात्मा गांधी के द्वारा जो किया गया था किसानों के लिए, खेड़ा आंदोलन। ठीक है, चंपारण सत्याग्रह का आंदोलन जो था वो नील जो खेती अंग्रेज करवा रहे थे किसानों से, उसके लिए उन्होंने आंदोलन किया था, चंपारण सत्याग्रह किया था। और खेड़ा जो सत्याग्रह किया गया था वो अकाल पड़ने के बावजूद अंग्रेज क्या कर रहे थे, कर वसूल रहे थे, तो उसके विरुद्ध जो है खेड़ा सत्याग्रह 1918 में गुजरात के खेड़ा जिले में महात्मा गांधी द्वारा आयोजित एक सत्याग्रह आंदोलन था। ठीक है, और सरदार वल्लभ भाई पटेल का भी इसमें भरपूर सहयोग था। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, इस पे आपको टिक करना था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। पल्लव वंश की स्थापना किसने की? तो पल्लव वंश की स्थापना सिंह विष्णु। सिंह विष्णु को पल्लव वंश का संस्थापक माना जाता है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो स्वामी विवेकानंद ने। कब? अठारह में। कहाँ? कलकत्ता के पास बेलूर में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर सबसे कम है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, वहीं अगर राज्यों की बात करें तो सबसे अधिक साक्षरता दर वाला राज्य जो है आपका केरल है, 94% है। और सबसे कम की अगर बात करें तो बिहार है 61.80। क्वेश्चन नंबर 30, 1951 में कौन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर आए थे? ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन में कौन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री भारत की यात्रा पर आए थे? ठीक है, मतलब क्वेश्चन का कहने का मतलब ये था कि ब्रिटेन को उन्नीस सौ इक्यावन में जो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था वो भारत की यात्रा पर कब आया था, शायद क्वेश्चन इस प्रकार का था। ठीक है, तो फिलहाल मैं ऑप्शन आपको बता देता हूँ, क्लीमेंट रिचर्ड एटली ये 1928 में साइमन कमीशन के साथ भारत की यात्रा पर आए थे, क्लीमेंट रिचर्ड एटली। ठीक है, क्लीमेंट रिचर्ड एटली के साइन की वजह से ही भारत को आज़ादी मिली। ठीक है, ये बात ध्यान देने की है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? ठीक है साथियों, आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, साइंस का प्रश्न है। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। ठीक है, विटामिन ए वसा और तेल में विलेय विटामिन है, घुलनशील विटामिन है। इसका अणुसूत्र अगर आपसे पूछा जाए तो C twenty H thirty O इसका अणुसूत्र होता है। ठीक है साथियों, जितने क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में मिल पाए थे वो मैंने आपको करा दिए हैं। कुछ और क्वेश्चन अगर मिलते हैं तो मैं पीडीएफ में इंक्लूड कर दूंगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। और दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, प्लीज़ रिक्वेस्ट है, करबद्ध निवेदन है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा।